हेलो फ्रेंड्स मैं नीरु जिन्दल शिरी हरी करोचिट नेटिंग चैनल की तरफ से आप सब का स्वागत करती हूँ देखिए आज मैं आपके लिए ये बहुती सुन्दर ठाकर जी के ड्रेस लेकर आई हूँ देखिए इसे बनाना भी बहुत असान है और देखने भी बहुत सुन्दर लग रही है इसे मैंने देखी टिकियां भी बनाई हैं इसके अंदर और मैंने इन टिकियों के उपर ये पतियों के शेप भी दी है ये मेरी चार और पांच नंबर के कानाजी के लिए ड्रेस हैं देखिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं बनाने से पहले अगर किसी ने भी इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज आप सब्सक्राइब कर ले और जो घंटी का बटना था उसे जरूर दबाएं ताकि जो भी मेरी नए वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुं लिए हैं देखिए अब हमने क्या करना है एक दो तीन तीन तीसरी वाली चैन की अंदर हमने डबल क्रोशिया कर लेना है दो चैन छोड़के देखिए यह हमने एक चैन के उपार डबल करोशिया बना लिया है अब तीन चैन डाल कर इसको टर्न कर लिए हमने यह हमारी जो तीन की चैन हो जाती है यह हमारा एक बीज वन यह है अब हम नेक्स्ट वाली चैन में भी एक बार डबल करोशिया करेंगे और उसके बाद सभी चैन के उपर हमने डबल करोशिया कर लेना है दो बार हर एक चैन की अंदर दो बार डबल करोशिया करेंगे जब तक हमारे ये एंड पे दो छोड़ लें सबी के उपर हमने दो बार डबल करोशिया करना है एक चैन की अंदर दिखिए अब हमारे पास थर्ड राउंड है अब हमारे पास देखिए पहले यहां पर फर्स्ट राउंड में हमने 25 चैन डाली थी सबसे पहले हमने 25 चैन डालने के बाद हमारे उसके उपर 23 डबल करोशिया पन ले थे फिर हमने चैन राउंड में देखिए दो बार दो चैन में तो हमने सिंगल सिंगल डबल करोशिया बन यहां पेनी डालना अब हम तीन बार डबल करोशिय करने के बार चौथे वाली चैन के अंदर हमने डबल करोशिय करना है फोर्थ वाली चैन के अंदर इस तरह से हमने सारे डबल करोशिय बनाना है हम अपना एक, दो, तीन, और चार फोर्थ वाली चैन के अंदर हमने दो वार डबल करोशिय करना है इसी तरह से हमने पूरे राउंड को कम्प्लीट कर लेना है यह हमारा थर्ड राउंड है देखिए मेरे यहाँ पे बिल्कुल पूरी आ गए यहाँ पे हमारा फोर्थ वाला फोर्थ चैन है अब हमने यहाँ पे दोनों चैनों के उपर सिंगल सिंगल करोश्या कर देना है इस तरह से यह हमारे थर्ड राउंड कंप्लीट हो गया फोर्थ राउंड पे हमने सारा राउंड सेम ही बनाना है हर एक चैन के उपर एक डबल करोश्या बना के राउंड को कंप्लीट करना है हर एक चैन के उपर एक डबल करोश्या बनाने इस तरह से देखिए अब हमारा फूर्थ राउंड कम्प्लेट हो गया है अब हम इसको डिवाइड करने हमने इसको आर्मज निकालनी है इसके देखिए यहाँ पे फूर्थ वाले राउंड में हमारे पास यह 52 डबल क्रोशिया है देखिए यहाँ पे थर्ड वाले राउंड में हमारे पास 42 थे अब हमारे पास यहाँ पे 52 डबल क्रोशिया है अब इसको 22 डबल करोशिया तो हमने बाजू के अंदर करने हैं दोनों सबसे पहले देखी हमने तीन की चैन बना के इसे next वाली चैन में डबल करोशिया किया सबसे पहले हमने साथ डबल करोशिया बना लेने हैं कि साथ डबल क्रोशिय बनाने के बाद अब हमने यह हमारे फ्रंट साइड आ जाएगा अब हमने बाजू निकाल ली है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा ग्यारा चोड़के बारमी चैन में हमने डबल क्रोशिय बनाने अब हमारा यह बैक वाला पोर्शन इसकी अंदर हमने 16 डबल क्रोशिय डालने है 15 और 16 दिखेए हमारे 16 डबल क्रोशिय डालने है 16 डबल क्रोशिय हो गए है अब हमने दूसरी बाजू निकालनी है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा चोड़के हमने बाजू के ग्यारा चोड़ देने इधर भी और स्फिर हमने इधर भी देखिए यह साथ डबल क्रोशिय बनाये थे और इस साइड भी ह इस तरह से देखिए यह हमारी सारी डबल क्रोशिय हमारे डिवाइड हो गए है अब हमने एक राउंड और लगाना है हर एक बीज के उपर तीन चैन बनाने के बाद हर एक डबल क्रोशिय के उपर एक डबल क्रोशिय बना देना है पूरी लाइन हमने इसी तरह से करनी है कोई भी बढ़ाना या घटाना नहीं है इस तरह से हमने यह राउंड पूरा कम्प्लेट कर लेना है देखिए अब हमने इसको नीचे बनाने के लिए हमने यहां से साइड से स्टार्ट कर लेना है यहां से हुक को डालके हमने हमारा यह वाला राउंड पॉर्फ स्टिक से बनेगा अब यहां पे हमने पॉर्फ बनाना है देखिए धागा टायच करके इसको थोड़ा साख हींच लें फिर यहां से हमने चार बार बल ले लेना है चार बार बल लेने के बाद पॉर्फ बनाना है उसके बाद तीन चैन एक दो और तीन चैन बनाने के बाद हमने लेखिए दो छोड़ देने हैं दो डबल करोशय चोड़के उसके बाद के अंदर नेक्स्ट वाले के अंदर थर्ड में हमने फिर से पॉर्फ बनाना है चार ब तीन तीन चैन बनाई उसके बाद देखिए हमने एक दो दो छोड़ देने हैं डबल करोशिया और यहां पर हमने इसके अंदर पाफ़ बनाना है इस तरह से तीन चैन डाल देखिए हमारे पास इस चोली की अंदर हमारे पास 30 डबल करोशिया है लेकिन हमें 32 चाहिए इस डिजाइन को कंपलेट करने के लिए हम क्या करेंगे एक तो हम यहां पर अरजर्च कर लेंगे और हम यहां पर देखिए अब हम सिर्फ एक छोड़ देंगे बैक फ्रैट पर यहां पर हमने एक एक छोड़ने के बाद हम यहां पर पफ बनालेंगे इस तरह से चाहिए तो जब आप चोली बनाएंगे तो यह वाला राउंड देते हैं तो आप इस वाले राउंड में पहले से ही 32 डबल करोशिया बना लें एक दो तीन अब हमने फिर से दो छोड़ दे देने हैं एक यह पास वाला देखिए इसके एक और दो दो छोड़कर यहां इसकी अंदर हमने पफ बनाना है इस तरह से हमने यह राउंड पूरा कम्प्रेट कर लेना है देखे एक छोड़ दिया और दो और यहाँ अंदर से हमने इसको पफ बना लेना है इसी तरह से हमने ये राउंड पूरा कंप्रेट करेंगे हम इसको इस तरह से आ, आ तीन तीन चैन इसके अंदर डालते हैë, हमने एक यहाँ पे कम डाला एक छोड़ा था आपने दो से करने थे हमारे डबल क्रोशिय इस तरह से आप एक यहाँ पे कर를ëं इस तरह से आप पूरा राउंड करें और यहाँ हमँारे सोलागाए इस तरह से एक, दो, तीन, चा बना लिए हैं अब हम यहां से इसको दागे को कट कर देंगे देखिए इस तरह से अब हमने देखिए इस तरह से यह हमारे छे टिकियां बनानी है हमने यह बनाना बताती हूं मैं आपको किसो से पहले हमने छे चैन बना लेनी है एक दो तीन चार पांच छे छे चैन बनाने के बार को यहां से स्टिच कर दें एक चैन बना के इसको खींच के यहां पे भी हमने पाफ बनानी है चार बार बार लेके इस तरह से एक तीन नागने हमने यहाँ पर बनाने के बाद एक, दो, तीन फिर्से यहाँ पर भी हमने देखें यहाँ पर मैंने आठ बार पफ बनाया है इस टिकी के अंदर आठ पफ बनाने आपने इसी तरह से एक, दो तीन चार चार बार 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 लेके देखिए इसको एक दो तीन तीन चैन बना ले फिर से पफ बना ले इसी तरह से आप इसी होल के अंदर आठ बार पफ बना ले चार बार बार ले लेते हुए इस तरह से इस तरह से हमने देखिए ये हमने छे टिकियां बना ले हैं सबसे पह देखी इस तरह से हमने मैंने ये 6 पीस बना ली है इन दागों को देखी इस तरह से 6 अंदर कर देखी अब हमने इन सभी टिक्कियों को इसके अंदर अटेच करना है कि अब हमने कहीं से भी इसको हमने ले लेना है कि सबसे पहले अब हमने blue कलर लेना है और इसके उपपर यहां से धागाट आच करकी पाफ बनाने हैं सबसे पहले यहां पर इस तरह से चार बार बार लेके हमने यहां पर पफ बनाना है इस तरह से एक दो तीन तीन डार के फिर इसी सेम प्लेस के देखिए अब हमने इन टिक्कियों को जो हमने बनाई है इसके साथ इसको बनाते भी जाना और इसके साथ अटैच भी करते जाना है अब हमने देखे सबसे पहले हमने next color लगा के इसको यहाँ पर attach करें एक chain बनाके इसको थोड़ा उपर खींच के यहाँ पर आप पफ बना ले चार बार बल लेकर इस तरह ऐसे फिर एक, दो, ती, तीन chain डालनी है इसी के अंदर सेम प्लेस पर हमने एक पफ और बना लेना है दो, तीन, चार इस तरह से हमने यह पफ एक hole के अंदर दो पफ बनाने फिर एक chain बनाके next hole के अंदर फिर से हमने पफ बनाना है चार बार बल लेकर इसको इस तरह से complete करके एक, दो, तीन, तीन बार बल, sorry chain डालके, same place पर फिर से हमने एक पफ बना लेना है इस तरह से, पफ बनाने के पाद, देखिए, अब हमने इसको इसके साथ attach करना है इसको इस तरह से, इस तरह से पकड़ लें लेकिए इस तरह से, इस ऐसे पकड़ेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा इसको अपने इस तरह से पकर लेना है और यहाँ से हमने इसको देखे हैं हमने इसके अंदर एक चैन डालनी होती है हमने इसको यहाँ से इस तरह से अटेच कर देंगे अब हमने एक चैन डालके फिर नेक्स्ट के अंदर पॉफ बना लेना है इसी तरह से चार बार बार लेते हुए देखिए आप यहाँ पर चैन चाहिए ना ही डालें क्योंकि हमने एक ही चैन डाली हुई है इस तरह से अब हमारा ठीक है एक दो ती इस तरह से हमारा यह पूरा राउंड हमने कंप्लीट कर लेना है एक चैन डालके फिर नेक्स्ट होल में दो पॉफ बनाने है झालके पॉफ बनाने है झालके पॉफ तरह से जालके वारा यह दो दितना है इस तरह से हमने ये पूरा अपना राउंड इस चक्कर को पूरा कर लेना है एक होल के अंदर हमने दो दो पफ बनाने है नपना राउंड पूरा अपना राउंड बनाने है कि इस तरह से यह हमारा जाउंड कंप्लेट हो गया यहां पर इस तरह से कि हमारा इस तरह से आ जाएगा अब हमने देखे एर नेक्स्ट वाली टिकी को ले लेना है और इसको यहां से टैस्ट कर ले इसको भी यहां से देखे इसको हमने यहां पर कट कर देना है अब हमने नेक्स्ट जो हमारी टिकी है उसको जोड़ना है देखे इसको इस तरह से रखें देखे दूसरी वाली टिकी के उपर हमने एक पफ़ बना लिया हमने एक पफ़ बनाने के बाद तीन चैन डालते हैं हमने एक चैन डालनी है इसको देखे हमने इसके इसके साथ attach करना है पहले इसको यहां से इस तरह से पकड़ा हुए हमने कि इसको एक दो और तीन गिन लेने हैं हमने एक दो तीन और इसको इसके अंदर डालके हुक को हमने पहले slip stitch किया फिर एक chain डाल दी है हमारे तीन chain बन गई हैं अब हमने इसी के अंदर पाफ बनाना है से प्लेस पे, तीन, चार वर वल्ले के, इस तरह से, एक चैन बनाने, फिर नेक्स्ट के अंदर, हमने पाफ बना लेना है, एक, दो, तीन, सेम प्लेस पे, हमने पाफ बनाना है, इस तरह से, जब हमारे दो बार, तो होल के अंदर पाफ बन जाएंगे, तो फिर हमने, देखिए इसको, यह हमारे इस तरह से है, इस तरह से आजाएगा यह, अब हमने क्या करना है, इसको, यहां से, एक, तीन छोड़ देनी है, एक, इसके अंदर तो हमने बनाया हुआ है, एक, दो, और तीसरे के अंदर, इसको हमने इस तरह से, पहले भी मैंने बताया था, हमने इसको इस तरह से पकड़ लेना है, अपन यह हमारी इस तरह से टिकी अटाइच होई है यहां पर अब हमने यहां पर हुक डालनी है देखे इसको इस तरह से पकड़े इस हाथ से आप इसको पकड़ ले और इसको यहां से छोड़ दें तीन इसमें यह बनाए हुए एक दो और त्सके अंदर हम ने सपफ के अंदर लेखे इस तरह से ल्हक डालकर यहां पर इसको एक चैन बना चैन बना इस तरह से अब हमने पूरी टिक को कबर कर देना है इस तरह है जैसे जैसे हमने पहले किया था तीज इसी तरह से आप पूरी टिकी को कवर कर ले इस तरह से हमारे ये टिकीया हमारी चोली के साथ अटायर्च होती जाएंगी अब ये राउंड हमारा देखिए इस तरह से बिल्ट पूरा होकर यहां तक आजाएगा इसको यहां तक हम कंप्लेट कर देंगे देखे ये हमारा यहाँ पर खतम हो गया है इसको यहाँ पर टैच कर दें इस तरह से इसको धागे को कट कर दें देखे ये हमारी है इस तरह से दो अटैच हो गए हैं अब हमने थर्ड पीस को ले लेना है दिखिए हैं एक पफ बनाने लिए हमने एक पफ बनाने के बाद हमने इसके साथ फिर इस टिक को अटैच करना है देखिए इसको आगे की तरफ हमने टैच करते जाने इस साइड नहीं करना देखिए इस तरह से हमने इसको यहां से अटैच किया हुआ था अब हमने इसको यहां से तीन बार गिना, एक, दो, तीन, तीन पफ छोड़के इसके अंदर हमने इस तरह से को को डालके फिलिप स्टिच कर लेना फिर एक चैन बना लेनी है, इस तरह से हमारे यह टिकी, फिर हमने इसी के अंदर एक पफ बनाना है अब दो होल में पफ बनाने के बाद फिर हमने इस तरह से, देखे हमारा इस तरह से इसको रखके देखे, इस तरह से यह आगे जाने लगए अब हमने इसको चोली के साथ अटेच करना है, इसको यहां से पकड़े और यह देखे इस तरह से ही इसको रखना है यह देखे इसको इस तरह से हमने रखना है और हमने आगे तीन पफ गिनने है देखिए इसके अंदर अटायच है ये एक दो और तीन इसके अंदर हमने को डाल लेनी है इसको यहां से डालके हमने इसको यहां से सलिम स्टिच कर देना है फिर हमने बस इस टिक्की को पूरा कम्प्लेट करना है इसी तरह से हमने सभी टिक्यों को अटैच करते हुए चले जाना है इस तरह से यह हमारी चोली है इस तरह से हमारा राउंड बनता चला जाएगा सबसे पहले हमने जो नई टिक्की लेनी है उसके अंदर एक पफ बनाने के बाद इसको यहां से हमने एक दो तीन गिन के इसको यहां से हमने अटैच करके फिर इसके अंदर पफ बनाना है फिर नेक्स्ट वाले होल के अंदर पफ बनाना है उसके अंदर पफ बनाने के बाद हम एक दो तीन गिनने के बाद यहाँ पे attach करना है watching पूरी तरह चिछ करण है इसी तरह से हमने यह पूर समानी यहां पे लगा देनी है इसा को आप complete करें इसी तरह से लेसी हमारी हैसनी कवीए हैसके साथ attach करना है. देखे, पहले हमने इसको attach करने के बाद हमने देखिए, इस तरह से next में दो वर बना लिया है और उससे next में हमने एक वर बनाने के बाद देखिए, इसको हमारे discovery total 3 puff हो जाएंगे, इधर से भी हमने 3 puff छोड़ देने है देखिए इस तरह से एक दो तीन और इसको यहां से हमने इसको टैज कर देना है इस तरह एक चैन बना कर हमने इसी की अंदर बना लेना है और इस स्टिक्की को कंप्लेट कर लेना है इस तरह से देखिए यह हमारा इस तरह से बनकर त्यार हो जाएगा पूरा टैज हो जाएगा इसको कंप्लेट कर लेते हैं सबसे पहले दीचीए यह हमारी सारी टिक्कियां टैज हो गही है इस तरह से दिखने में लग रही है देखिए अब हमने क्या करने है नेक्स्ट बनाना इसको दीखिए हमने यहां पर तो इसको टैज किया हुआ है एक दो यह दो होल छोड़ देने हमने एक और दो इस वाले होल के अंदर हमने पफ बनाना है वही चार का लेते हुए इस तरह से फिर हमने एक चैन डाल देनी हैं फिर नेक्स्ट के अंदर पफ बनाने हैं और यहां पर हमने दो चैन डाल देनी है दो दो चैन डालते जाना है हर पफ के बार यहां पर हमने पांच पफ बनाने हैं पांच खोल के अंदर और चार हो करे हैं दिखिए इधर से वह हमारे एक होल चोड़ दिया एक यह भल दूर चोड़ गया और इधर से हमने एक इतर होBob से बराबर चोड़ना है और सेंटर में हमने 5 पफ बना लेने हैं इस तरह आजी 5 पफ बनाने के बाद फिर हमने 10 चैन बनानी है 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 देखिए 10 चैन बनाने के बाद फिर से हमने यहाँ पे एक इसको छोड़ देना यहाँ पे तो हमने देखिए अटैच किया हुआ है इसको फिर इसको नेक्स्ट छोड़ना है और इसको नेक्स्ट फिर इसके अंदर देखिए इसको और इसको छोड़के इसके अ इसी तरह से हमने यह पूरा राउंड कंप्लेट करना है इस तरह से पांचों के उपर हमने इसी तरह से पांच-पांच पाफ बनाने हैं इसी तरह से यह हमारा राउंड कंप्लेट हो गया है इसको यहां पर कर दें देखिए अब यहां पर नेक्स राउंड बनाने के लिए अब हमने यहां पर पाफ बनाना है फिर एक दो तीन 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 डाल कर दिखिए इसी सेम प्लेस के उपर सेम प्लेस पर फिर एक पाफ बनाना है इस तरह से हमने एक चैन डालके फिर नेक्स्ट इस होल के अंदर पाफ इसी तरह से अब हमने एक होल के अंदर दो दो पाफ बनाने है तीन चैन डालके एक चैन डालके फिर नेक्स्ट एक दो तीन एक होल के अंदर हमने अब दो दो पाफ बनाने हैं कर sevi कैन आपकिन आपक कर दो पाफ दू होल इस तरह से हमने यह पाफ के उपर पाफ बनाने हैं अब हमने एक दो तीन चार और पांच पांच चैन डालने के बाद देखिए हमने यहां पे चार चैन डालने हमने चार चैन डालने के बाद एक दो तीन चार चैन चोड़के पांच में वाली चैन की अंदर हमने डबल करोशिया कर लेना है फिर एक चैन डालके फिर नेक्सट चैन के अंदर हमने डबल करोशिया करना है इस तरह इस हमने यह बना लेना है देखी हमने यहां पर चार चैन डालने के पार इसको यहां से सेंटर में से हमने यहाँ पे 10 चैन डाली थी इसको यहाँ सेंटर में से हुक को डालके चैन की अंदर हमने डबल करोशिय अगर के इसके अंदर 2 चैन डालनी है फिर यहीं पे सेम प्लेस पे हमने 1 डबल करोशिय फिर से कर देना फिर 1, 2, 3, 4 चार चैन फिर बनाने के बाद हमने लेखिए इसके उपर जैसे हमने यह बनाया है 2, 2 पफ बनाते चले जाना 3 चैन डालके सेम जगा पर जैसे हमने बनाया है 5 पफ के उपर हमारे 2, 4, 6, 8 8 पफ बन जाएंगे इस तरह से हमने बनाना यहाँ पर नीचे 10 की चैन थी 4 चैन बनाने के बाद इसको यहाँ सेंटर में से हुक डालके डबल क्रोशिय करने फिर 2 चैन बनानी है फिर से उसी सेम जगा पर हमने एक डबल क्रोशिय करके 4 चैन डालेने फिर उसी तरह जैसे हमने यह बनाए है वसी तरह से हमने राउंड कंप्लेट कर लेना है अब देखिए अब हमारा यहां पे राउंड कटम हो गया है इसको यहां पे अब नेक्स्टर में चले जाएं देखिए इस तरह से अब इसकी अंदर हमने पफ बनाने है एक तो तीन चैन डालने के बाद सेम जगा पे फिर सी हमने एक पफ बनाना है एक चैन डालकी फिर नेक्स्टर वाली में हमने एक पफ बनाना है नेक्स्टर होल में फिर से एक चैन डालने है फिर नेक्स्टर वाली में एक चैन फिर यहाँ भी हमने देखिए सबसे पहले वाले में हमने होल में दो पफ बनाई फिर नेक्स्ट में एक पफ बनाया और उससे नेक्स्ट में एक पफ बनाया अब हमने यहाँ पे सेंटर में फिर इसके अंदर दो पाफ बनाने हैं एक तो तीन इसी के अंदर हमने एक पाफ वर बना लेना है एक चैन डालके फिर देखिए यहाँ पे आगे भी हमने नेक्स्ट में एक पाफ बनाना है एक पाफ बनाके एक चैन डालनी है फिर नेक्स्ट में एक पाफ बनाना है इस तरह से फिर एक चैन डालनी है और यहाँ लास्ट में हमने दो पाफ बनाने है अब हमने फिर से चार चैन एक दो तीन चार चैन बनाने के बाद देखिए इसके अंदर हमने पाफ बना लेना है चार चैन एक दो तीन चार फिर से इस ओल के अंदर हमने दो पाफ बनाने है एक दो तीन देखिए इस तरह से हमने यह अपना राउंड बनाते जाना है इसके अंदर हमने दो पाफ बनाए सबसे पहले फिर हमने एक पाफ बनाना है फिर उसके बार फिर एक पाफ बनाना है फिर यह सेंटर में हमने सेम ज़गा पे दो पाफ बनानी है बीच में तीन चैन डालनी है फिर से सिंगल सिंगल पाफ बनाना है एक एक चैन के बीच में, फिर हमें लास्ट में फिर एक होल में दो पफो बनाने हैं, चार चैन डालने के बाद यहां पर हमने एक पफो बनाने हैं, इस फ्रेंस ही हमने यह राउंड पूरा कंप्लेट करने हैं, अगर आपको ऐसे लग रहा हो कि यहां से थोड़ा टाइट हो लाँ है, तो आप यहां पे दो-दो चैन डाल सकते हैं, अगर आपको ठीक लग रहा है तो आप एक चैन डालेगे, दो कि देखिए हमारा यहां पर राउंड स्कत्म हो गया है, हमारे ति आप कंप्लेट हो गए है, अब फोर्थ राउंड है हमारा, इसको क्या करना है, कि Of स अब इसको यहां पर बंद नहीं करना फिर नेक्स्ट वाली होल के अंदर पाफ़ बनाना है अब दोनों को इकठा करके इस तरह से अब हमने इसको पत्ती की शेप देनी है इस तरह से इसको हमने कम करते जाना है एक चैन डालके फिर नेक्स्ट में कि अब आप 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 कि अब आप वी में एक बनाते हैं एक एक पाफ़ बनाना है अब लास्ट पे हमने फिर से दो पाफ का एक पाफ बना देना है नेक्स टवी अब दोनों को इकक्ठा निकाल दें इस तरह से अब इसको देखिए टर्न कर लें एक चैन डालके यहाँ पर चले जाएं लिए कि कर लें फिर एक चैन डालके इसको थोड़ा सा धागा खीच के यहां पर पफ बनाने कर देखिए अब फिर नेक्स्ट इसको भी यहां पर बंदनी करना फिर नेक्स्ट एक पफ बनाना है एक चैन डालके फिर नेक्स्ट भाफ है यहां पर एक ही बनाना है एक चैन डालने कि अब इसको बंदनी करना अब लास्ट भी पफ बनाके दोनों पफ को इकठा ही बंद कर दीना है दो पफ का एक पफ बन जाएगा इस तरह से अब चैन डालके इसको टर्न कर लें तरह से अब यहां पर चले जाएं चलिप स्टिच करते हूं इस तरह से चैन डालके थोड़ा सा दागा कीच के यहां पर पफ बना लें अब फिर यहां पर बना लें करते हैं कि दिखिए इन तिनों को टेक बना दें इसको यहां से कट कर दें इस तरह से हमने सभी सक्तियां बना लेनी है हमारी कट करने के बाद इसको यहां से स्टार्ट कर लें जैसे यहां पे बनाया है उसी तरह यहां पे बना लिए आप अब हमने इसको कम करने है दो पफ का एक पफ बनाना है फिर यहां पे सिंगल सिंगल बनाना है फिर यहां पे दो का एक पफ बनाना है फिर टन करके फिर इसी तरह से साइड़ों पे दो पफ का एक पफ बनाना है इस तरह से हमारा यह बन जाएगा आप कम्प्लेट करने इसे देखिए अब हमने यह हमारी पत्तियां बन गई थी अब हमने इस तरह से पत्तियों पर बेडिंग करने हैं मैं आपको बताती हूँ देखिए आपने इसको यहीं से स्टार्ट करना है यहां से ही देखिए आपने यहां से स्टार्ट कर लेना है इसको यहां से चार डबल करोशिया बनाने है सबसे पहले चार डबल करोशिया बनाने के बाद तीन चैन डालके एक मूत्ति बना लेना है इस तरह से फिर यहां पर चार बार डबल करोशिया अब फिर एक दो तीन तीन चैन डालके देखिए इसको यहीं से उठा के इस तरह से दोनों में से निकाल दें फिर यहां से यहां पर हमने तीन बार डबल करोशिया करना है तीन बार डबल करोशिया करने के बाद फिर से हमने तीन चैन बना के देखिए इसको यहां से उठा लेना है दोनों दागें फिर इसको दोनों का एक कर देना है फिर यहां पे दिखिए यहां पे जो होल है इसके अंदर तीन बार डबल करोशिया कर ले इस तरह से फिर एक, दो, तीन, तीन चैन डालके इसको यहाँ से उठाके दो का एक कर ले, फिर देखिए इस नेक्स्ट इसमें तीन बार डबल करोशिया करें फिर एक, दो, तीन, तीन चैन बनाके इस तरह से फिर देखिए अब यहाँ पर उपर कॉर्णर पर यहाँ पर सबसे पहले हमने तीन डबल करोशिया कर लेने हैं अब यहाँ पर हमने पांच चैन बनानी हैं, पांच चैन बनाने के बार इसको यहाँ से उठाके इस तरह से फिर इसी जगा पर फिर से हमने तीन डबल करोशिया करेंगे हम इस तरह से अब हमने एक दो तीन यहीं से निकाल के इस तरह से अब हमने नीचे की तरफ जाना है यहाँ पर तीन बार डबल करोशिया दो तीन फिर तीन बार डबल करोशिया करने के बाद तीन चैन लें और इस तरह से फिर इसके अंदा तीन बार डबल करोशिया तीन चैन और मुप्ती बना लें कि फिर यहाँ पर तीन बार डबल करोशिया कि यह से हमने यहां से स्टार्ट किया था मैंने बता रहा है यहीं से स्टार्ट करना है हमने और फिर यहां पर आके हमारा खत्म हो जाएगा अब हमने पहले सबसे पहले तीन चैन बनानी है इसको यहां पर मूर्ती बना देना है और इसको और यहां से यह लास्ट वाला उठाके एकठे निकाल देना तीनों को इस तरह से इसको यहां पर हम बंद करतेंगे इस तरह से हमारा डिजाइन बन जाए है लिखे यह बहुत ही सुन्दर ड्रेस बन कर आई है हमारी इस तरह से देखे अगर आपको यह मेरी जैस पसंद आई हो ठाकर जी की यह हमारे चार नमबर और फांज नमबर के ठाकर जी को बहुत बड़ी आड्रेस आएगी आप इसको कलर कोई भी लगा सकते हैं देखे इस तरह से यह देखने में लग रही है और बहुत ही सुन्दर बनानी भी बहुत असान है अगर आपको यह पसंद आई तो प्लीज मुझे लाइक करें शियर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न बोलें कमेंट बोक्स में कमेंट लिग कर जूँ रोचाएं कि आपको यह अड्रेस कैसी लगी तेंक यूँ झाल झाल झाल